इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सब से पहले देखने के लिए पास के अस्वरताल में भरती कराया गया है, जबकि बचाओ दल आग को बुजाने की कोशिश में लगा हुआ है आपको बता दे की ट्रेन करांची से रावल पिन्नी जा रही थी, जब उसमें यहा हाथसा हुआ आपको बता दे की यह आग गय फिलेंडर फटने की वज़ा से लगी, जिसे लेकर एक यात्री ट्रेन में यात्रा कर रहा था फिलेंडर से आग लगने की पुष्टी पाकिस्तान रेलवे अधिकारियों ने की है जियो टीवी के अनुफार यात्री ट्रेन के अंदर नास्ता बना रहा था जिसके कारण आग लगी, धमाकी की वज़ा से तीन बोगियां आग की चपिट में आ गई मरने वालों में बच्चे और मैलाई भी सामिल है, अभी तक किसी की भी पैचान नहीं हो पाई है मृत को और गायलों को लियाकतपूर डी अच्क्यू अफपताल में भरती कराए गया है, बचाव दल की टीम ने आग को बुझा लिया है, अब रहीब यार खान के उपायूग जमील अहमेद के नेतुरत में तलाफी अम्यान चल रहा है बचाव दल की साइता के लिए पाकिस्तानी सेना के जवानों सही डॉक्टर हो पैरामेडिक्स को भी भेज दिया गया है, गायलों को बचाने के लिए मुलतान से सेना का एक हेलिकॉप्टर भी रवाना किया गया है पाकिस्तान के एक मंत्री ने बदाये कि बहुत सारे लोगों ने ट्रेन से कुटकर अपनी जान बचाई सिलेंडर फटने से एकॉनोमिक क्लास की तीन बोग्यों में आग लगी गटना के दो गंटे बार ट्रैक की मरम्मत करके ट्रेनों के फंचालों को सुरू कर दिया गया और ज्यादा ज्यादा सियर करें धन्यवाद